डियर स्टूडेंट्स, आशा है आप सभी सुरक्षित होंगे। आज हम वसंत भाग तीन की प्रथम कविता ध्वनि पढ़ने जा रहे हैं। इसके रचयिता सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी हैं। निराला जी छायावादी युग के चार प्रमुख स्तंभों में से हैं। निराला जी का जन्म सन 1899 में हुए हुआ था। इनकी रचनाएँ हैं परिमल, तुलसीदास, अनिमा, अपरा और लिली। अभी न होगा मेरा अंत, अभी अभी तो आया है मेरे वन में मृदुल बसंत, अभी ना होगा मेरा अंत। हरे हरे ये पात, डालियाँ, कलियाँ, कोमल गात, मैं ही अपना स्वप्न मृदुल कर फेरूँगा निद्रित कलियों पर, जगह एक प्रत्युष मनोहर। पुष्प पुष्प से तंद्रालस लालसा खींच लूँगा मैं अपने नवजीवन का अमृत सहर्ष सींच दूँगा मैं। द्वार दिखा दूँगा उनको, है मेरे वे जहाँ अनंत, अभी ना होगा मेरा अंत। बच्चों, इस कविता के माध्यम से निराला जी हमें निराशाओं से बाहर आकर आशावादी बनने की प्रेरणा दे रहे हैं। वे जानती हैं कि सभी युवाओं में ऊर्जा व क्षमता का अक्षय भंडार है और उनकी धारणा है कि जब तक वे आशावादी बने रहेंगे तब तक उनका अंत होने वाला नहीं है। अभी न होगा मेरा अंत, अभी अभी तो आया है मेरे वन में मृदुल बसंत, अभी न होगा मेरा अंत। इन पंक्तियों में निराला जी का आशावादी दृष्टिकोण परिलक्षित हो रहा है। उनका मानना है कि हमें आशावादी बनना चाहिए तथा पूरे जोश व उत्साह के साथ जीवन जीना चाहिए। कवि कहते हैं कि अभी उनका अंत होने वाला नहीं है। अभी अभी उनके जीवन में वसंत रूपी आशाओं का जन्म हुआ है।
उनका मन जोश और उत्साह से परिपूर्ण है और जब तक वे अपने लक्ष्य को प्राप्त नहीं कर लेते, तब तक वे हार मानने वाले नहीं हैं। अर्थात उनकी जीवन का अंत होने वाला नहीं है। हरे हरे ये पात, डालियाँ, कलियाँ, कोमल गात, मैं ही अपना स्वप्न मृदुल कर फेरूँगा निद्रित कलियों पर, जगह एक प्रत्युष मनोहर। प्रस्तुत पंक्तियों में कवि ने प्रकृति का बहुत ही सुंदर चित्रण किया है। प्रकृति के विभिन्न उपादानों का आश्रय लेकर वे हमें आशावादी बनने की प्रेरणा दे रहे हैं। बच्चे तो मालूम है कि जब बसंत ऋतु आ जाती है तो चारों तरफ़ हरियाली छा जाती है, नए नए फूल खिल जाते हैं। ये नए फूल और ये हरियाली हमारे मन में आशाओं का जन्म देती है। और जब हमारा मन बहुत प्रसन्न होते हैं और निराशाओं से हम बहुत दूर होते हैं तो जीवन में अपने लक्ष्य प्राप्ति की ओर बढ़ते चले जाते हैं। हरे हरे ये पात। कवि कहते हैं कि जिस प्रकार बसंत ऋतु आने पर चारों तरफ़ हरियाली छा जाती है तथा पेड़ पौधे हरे भरे हो जाते हैं, उसी तरह मेरे मन में भी उत्साह और स्फूर्ति का भाव भरा हुआ है। इसमें लास्ट लाइन में देखिए बेटा, लिखा हुआ है प्रत्युष मनोहर। प्रत्युष का मतलब होता है प्रातःकाल और मनोहर मतलब जो प्रातःकाल होता है वह मन को लुभाने वाला होता है, मन को आनंद प्रदान करने वाला होता है, जीवन को एक नई ऊर्जा देने वाला होता है। और जो फूल और पौधे होते हैं, जब वह प्रातःकाल सूरज की किरणों के स्पर्श पाते हैं तो वह अपनी निंद्रा से उठ जाते हैं। तो उसी भाव को इन पंक्तियों में निराला जी ने स्पष्ट किया है। मैं ही अपना स्वप्न मृदुल कर फेरूँगा निद्रित कलियों पर, जगा एक प्रत्युष मनोहर। निराला जी कहते हैं कि प्रातःकाल हो गया है, परंतु पौधों पर कलियाँ मानो अभी तक सो रही हैं। जिस तरह प्रातःकाल सूर्य की किरणें कलियों पर अपना स्नेह भरा स्पर्श कर उन्हें उठाती हैं, उसी तरह निराशाओं में डूबे हुए इन युवाओं के मन से मैं निराशावादी भावनाओं को दूर कर अपना आशावादी वह उत्साह से परिपूर्ण हाथ फेरूँगा तथा मन में नई ऊर्जा और उत्साह का संचार करूँगा।
भाव यह है कि निराला जी ने सोई हुई कलियों को निराशा में डूबे हुए युवाओं का प्रतीक माना है। जिस प्रकार सूर्य की उष्मा से सभी पेड़ पौधों और फूलों में प्राण आ जाते हैं, उसी तरह निराला जी भी अपने प्रेरणा रूपी स्पर्श से युवाओं में उत्साह और उल्लास भरना चाहते हैं। अर्थात वे हारे हुए युवाओं को नया जीवन देना चाहते हैं।